यमुनापार के मेजा थानाक शेत्र के अंतरगत एक अधेर व्यक्ति की गला रेट कर हत्या कर दी गई मंगलवार की सुबह खून से लत्पत उसका शव मिलने से हरकंप मच गया सूचना पाकर पुलिस फोरेंसिक टीम आयर खोजी कुटा की मदद से जांच की मिली जानकारी के अनुसार शिफ बहादूर सिंग उचडी गाउं का निवासी था सिर्सा बजार में एक दुकान पर मुनीम का काम करता था रोज की तरह सोंबार को भी काम पर गया था लेकिन घर नहीं लोटा परिजनों ने कई बार फोन किया उसका फोन नहीं उठा मंगलवार को रामनगर स्थित एक खेत में उसका शव देखकर लोगों ने शोर मचाया बताया गया कि उसके दो पुत्र बेंगलूरू में नौकरी करते हैं तीसरा बेटा विक्षिप्थ है और चोथे पुत्र की गोली लगने से मौत हो गई थी इसमें आरोपितों को सजा भी हुई थी इस मामले में मेजा पुलिस का कहना है कि हर एंगल से जांच की जा रही है दोशी व्यक्तियों को जल्द ही गिरफतार कर लिया जाएगा